राधे राधे दोस्तों, vastutipsforhome चैनल में आप सभी दोस्तों का स्वागत है। दोस्तों, जिन स्त्रियों के पति कहना नहीं मानते, घर में बात बात पर कलेश होता है, या पति किसी परिस्थिति के चक्कर में है या किसी परिस्थिति ने उनके ऊपर टोना टोटका कर रखा है, तो आप इस मंगलवार को शिव योग बन रहा है। शिव योग का मंगलवार के दिन होना एक सर्वार्थ सिद्ध योग बनता है। इस दिन अगर हनुमान जी के सामने एक दीपक जला करके ये उपाय किया जाए तो निश्चित रूप से आपका पति आपकी बात मानेगा और आपके कहे अनुसार चलेगा, आपको मान सम्मान देगा, घर गृहस्थी पर ध्यान देगा। इसमें माता बहनों को करना यह है कि पत्नी को अपने पति को वश में करने के लिए मंगलवार के दिन एक घी का दीपक तैयार करना है। अगर घी नहीं है तो उसकी जगह पर आप चमेली के तेल का, तेल का भी दीपक तैयार कर सकती हैं। उस दीपक में दो फूल डाल लौंग डाल लें और थोड़े से पाँच या सात चावल के दाने डाल लें। इसके साथ में आपको जो है पांच गुलाब के फूल लेने हैं। गुलाब के फूल साथ लेकर के आप मंदिर में जाएं और जाकर के हनुमान जी के सामने आप गुलाब के फूल अर्पित कर दें। उसके बाद में दीपक जला करके आपको हनुमान जी के सामने ओम श्री राम दूताय नमः इस मंत्र का जाप करना है। इस मंत्र का जाप करके आप ग्यारह बार इक्कीस बार इस मंत्र का जाप कर सकती हैं। और pati vashikaran के लिए कि पति के ऊपर अगर किसी प्रकार का टोना टोटका है या पति की किसी ग्रह दोष के कारण आपसे प्रेम नहीं करता, उसके लिए हनुमान जी संकट मोचन से प्रार्थना करें। और हनुमान जी का जो सीधे पैर का सिंदूर है, जैसे स्त्री जो है स्पर्श कई जगह नहीं कर पाती तो पंडित जी से मांग के ले सकते हैं। सीधे पैर का सिंदूर लेकर के आ जाएं, या तो पति के माथे पर टीका लगा दें या पति के फोटो पर टीका लगा सकती हैं और थोड़ा टीका जो पति को लगा के अपने लगाएं। इसे करने से पति का निश्चित रूप से वशीकरण होता है। आपका पति आपकी बात मानेगा, आपको मान सम्मान देगा। इस उपाय को जरूर करें। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। आप सभी को राधे राधे।